नमस्कार दोस्तों, री एजुकेशन एकेडमी में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोगों को जानकारी है कि इसके पूर्व में हम लोग प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद इस टॉपिक को एक कॉन्सेप्चुअल वे में जो है अध्ययन कर चुके हैं। तो अब हम विभिन्न प्रकार के परीक्षाओं में पूछे गए सवालों को देखने का यहाँ पर प्रयास करेंगे, जिससे बहुआयामी सवालों को हल करके इसके बारे में न केवल अवधारणात्मक बल्कि तथ्यात्मक क्वेश्चन को भी हम लोग अच्छे तरीके से परीक्षा में सॉल्व कर सकें। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन हम लोग लेते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री के विषय में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? प्रधानमंत्री के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का नाम मात्र का जो है नेता होता है, ये गलत है, क्योंकि राष्ट्रपति के संदर्भ में ये बातें कही गई हैं। वह संसद के प्रति उत्तरदायी नहीं होता, ये भी बात जो है गलत है। वह अपने मंत्रियों में से किसी को बर्खास्त नहीं कर सकता। प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का वास्तविक नेता होता है, यह सही है। यद्यपि वाक्य संख्या सी अगर देखा जाए कि वह अपने मंत्रियों में से किसी को बर्खास्त नहीं कर सकता जो है, तो ये बहुत ही नज़दीकी मामला यहाँ पर बनता है, क्योंकि मंत्री जो होते हैं वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होते हैं और व्यवहार में उन्हीं के माध्यम से वो उनका पद समाप्त होता है। लेकिन यहाँ पर वाक्य संख्या डी इसका सही उत्तर होगा, जो कि प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का वास्तविक नेता होता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत का प्रधानमंत्री होता है निर्वाचित नहीं, चयनित नहीं, मनोनीत नहीं, नियुक्त होता है, क्योंकि अनुच्छेद 75 के अंतर्गत ये व्यवस्था की गई है कि राष्ट्रपति लोकसभा में बहुमत प्राप्त दल के नेता को प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त करता है। तो इस तरीके से ये भी क्वेश्चन सॉल्व होता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से क्या सत्य नहीं है? राष्ट्रपति या राज्यपाल को शासकीय कार्यों के लिए विधिक कार्यवाही से उन्मुक्ति है। इसमें पूछा है वाक्य नहीं है। कोई न्यायालय राज्यपाल को किसी कर्तव्य पालन के लिए विवश नहीं कर सकता। अगला है, एक राज्यपाल को व्यक्तिगत कार्यों हेतु सिविल कार्यवाही में लाने के लिए दो मास की लिखित सूचना देनी होती है। मंत्रियों के द्वारा राष्ट्रपति को या राज्यपाल को दिए गए सलाह को जांचने के लिए न्यायालय अधिकृत है। निश्चित तौर पर यहाँ वाक्य संख्या डी जो है वह गलत है, क्योंकि आ, कोई भी मंत्री राष्ट्रपति को या राज्यपाल को अगर कोई भी सलाह देता है तो यह न्यायालय की जांच का विषय नहीं हो सकता है, क्योंकि यह एक नीतिगत मामला होता है और राज्यपाल राज्यपाल या राष्ट्रपति स्वयं जो है राज्य मंत्री मंडल या मंत्रिपरिषद और इसी तरीके से राष्ट्रपति जो है केंद्रीय मंत्रिपरिषद का जो है एक भाग होता है। तो अगले सवाल की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ेंगे।
अगला सवाल हमारा है कि भारत का प्रधानमंत्री मुख्य है, राज्य सरकार का, केंद्र सरकार का, केंद्र एवं राज्य सरकार दोनों। नहीं तो डेफिनेटली ये तो विकल्प संख्या डी सही होगा कि वह केंद्रीय सरकार का हिस्सा होता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद अठहत्तर में प्रावधान है उन दायित्वों का, किसका है? ये प्रधानमंत्री का है। इसके पूर्व में जब हम लोग लेक्चर लिए थे तो उसमें इसके बारे में हम लोगों ने चर्चा किया हुआ था कि अनुच्छेद अठहत्तर के अंतर्गत प्रशासन और विधि के संदर्भ में जो भी प्रगति होगी, जो भी कार्य होगा, जो भी निर्णय लिया जाएगा, इसकी सूचना राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री के द्वारा दिया जाएगा या राष्ट्रपति इस विषय में कोई भी सूचना मांग भी सकते हैं या मंत्री के द्वारा लिए गए निर्णय के वो संपूर्ण मंत्रिपरिषद के समक्ष रखने के लिए अपेक्षा कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हुआ। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि कैबिनेट में सम्मिलित होते हैं। कैबिनेट मतलब कैबिनेट स्तर के मंत्री, तो विकल्प संख्या इसमें बी अपने आप सही है क्योंकि मंत्रिपरिषद सबसे बड़ी होती है, इसमें कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार और सारे लोग इसमें सम्मिलित होते हैं। इसी तरीके से हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे कि संसदीय शासन में वास्तविक कार्यपालिका शक्तियाँ किसके पास होती हैं? वास्तविक कार्यपालिका शक्तियाँ तो प्रधानमंत्री के पास है। अगर केवल लिखा होता कार्यपालिका शक्तियाँ तो राष्ट्रपति हो जाता, तो अर्थात यहाँ पर विकल्प संख्या बी इसमें सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रपति भारत सरकार का कार्य अधिक सुविधापूर्वक किए जाने के लिए और मंत्रियों में उक्त कार्य के आवंटन के लिए नियम बनाएगा। जाहिर सी बात है कि ये सही है, राष्ट्रपति के द्वारा बनाया जाता है। भारत सरकार की समस्त कार्यपालक कार्यवाहियाँ प्रधानमंत्री के नाम से की जाएंगी, ये गलत है क्योंकि यह अनुच्छेद सतहत्तर के अंतर्गत व्यवस्था किया गया है कि यह राष्ट्रपति के नाम से की गई मानी जाएंगी, अर्थात इसमें वाक्य संख्या एक यानी कि विकल्प संख्या ए इसमें सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और देखते हैं कि यह क्या है। यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हैं तो वह अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकते हैं, ये भी सही है। वो निम्न सदन में बजट में नहीं बोल सकते, नहीं फिर भी बोल सकते हैं, ये गलत है। वो केवल उच्च सदन में ही वक्तव्य दे सकते हैं, गलत है। उन्हें प्रधानमंत्री पद की शपथ ग्रहण करने के बाद छः माह के अंदर निम्न सदन का सदस्य, ये भी गलत, क्योंकि वो निम्न या सदन या उच्च सदन दोनों में से किसी का भी बन सकते हैं, अर्थात वाक्य संख्या ए यहाँ पर सही होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित प्रावधानों में से कौन सा प्रावधान मंत्रिपरिषद की नियुक्ति तथा पदच्युति को विवेचित करता है। डेफिनेटली ये विकल्प संख्या डी यानी कि अनुच्छेद पचहत्तर में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी और प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेंगे। और अनुच्छेद पचहत्तर के खंड दो में ये कहा गया है कि समस्त मंत्री सहित मंत्रिपरिषद जो है वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना होगा। तो ऐसी स्थिति में अनुच्छेद पचहत्तर में जो है मंत्री की नियुक्ति और पदच्युति के बारे में प्रावधान किया गया है। यद्यपि यहाँ पर केंद्रीय और राज्य की बात नहीं कहा गया है, लेकिन विकल्प में अनुच्छेद के आधार पर हम लोग मानकर चलते हैं कि ये केंद्रीय मंत्रिपरिषद के संदर्भ में व्यवस्थाएं और बातें कही गई हैं। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। यद्यपि संविधान में इस तरीके की कोई बाध्यता नहीं है, लेकिन सामान्यतया लोकसभा के ही सदस्य होते हैं, यद्यपि वो दोनों के सदस्य हो सकते हैं। अगर ये कहा जाए हो सकने की बात तो वो दोनों में से किसी सदन का हो सकते हैं, लेकिन सामान्यतया लोकसभा के वो होते हैं। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Council for council of scientific and industrial research का अध्यक्ष ये तो प्रधानमंत्री ही होते हैं। इस तरीके से यहाँ पर एक चीज़ें होती हैं कि जो व्यवहार में कार्यकारी आयोग संस्थाएं होती हैं उसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है, और जो संवैधानिक प्रकार की व्यवस्थाएं होती हैं वो राष्ट्रपति के रूप में होती हैं। तो अगले सवाल की भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति के समय जरूरी नहीं कि वह संसद के दोनों सदनों में से किसी एक का सदस्य हो, परंतु उसे छह माह के अंदर आवश्यक रूप से दोनों सदनों का सदस्य हो जाना चाहिए। एकदम सही वाक्य है। दोनों सदनों में से एक का जो है उसे होना चाहिए छः माह के अंदर। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि वह नियुक्ति के समय दोनों में से एक सदन का सदस्य हो। यद्यप और पे भी हम विचार कर लेते हैं, जरूरी नहीं कि वह संसद के दोनों सदनों में से एक सदस्य हो, परंतु इस छह माह के अंदर लोकसभा केवल यहाँ कर दिया है तो इसलिए ये गलत हो। आवश्यक रूप से सदस्य होना चाहिए, ये भी गलत है क्योंकि ऐसा नहीं है। आवश्यक रूप से लोकसभा को होना चाहिए, यही नहीं तो वाक्य संख्या ए यानी कि इसमें जो है विकल्प ए अपने आप में सही उत्तर है। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? प्रधानमंत्री के लिए तो नहीं, लेकिन चूंकि प्रधानमंत्री वही व्यक्ति बन सकता है जो राज्यसभा या लोकसभा का सदस्य है, तो राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए तीस वर्ष और लोकसभा का सदस्य बनने के लिए पच्चीस वर्ष की आयु आवश्यक है। तो ऐसी स्थिति में न्यूनतम आयु जो है वो पच्चीस वर्ष की ही होगी। अगला, राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान प्रधानमंत्री होता है, और ये भी एक व्यवहारिक स्तर का क्रियान्वयन है, व्यवहारिक स्तर की एक ढांचा है, संरचना है, तो इसलिए प्रधानमंत्री इसका उत्तर यहाँ पर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं कि उप प्रधानमंत्री का पद का सृजन मूल संविधान के अंतर्गत नहीं हुआ, संविधान के प्रावधानों से हट करके हुआ है, चौवालीसवें संविधान पचासीवें नहीं। विकल्प संख्या बीस में सही उत्तर होगा। चौवालीसवां संविधान संशोधन कई प्रकार के प्रावधानों में परिवर्तन से संबंधित है, लेकिन इसमें उप प्रधानमंत्री के पद की व्यवस्था नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री को लोकसभा के द्वारा चुना जाता है, संसद के द्वारा चुना, राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त। अभी ये पूर्व में भी जो है चर्चा हुई है कि इसमें पचहत्तर के अंतर्गत ये व्यवस्थाएं की गई हैं। तो ऐसी स्थिति में जाहिर सी बात है कि राष्ट्रपति को के द्वारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति दी जाती है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि अग्रलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है। भारत का प्रधानमंत्री संसद के दोनों सदनों के मंत्रियों में अपने मंत्रियों का चयन करने के लिए स्वतंत्र है। इस विषय में भारत के राष्ट्रपति के साथ उचित परामर्श करके मंत्रिमंडल का चयन, परामर्श नहीं, स्वयं के द्वारा प्रधानमंत्री के निर्णय होते हैं और वह उनकी सिफारिश करते हैं, जिसके आधार पर वो प्रधानमंत्री के दिए गए जो है सलाह और सिफारिश के बाद राष्ट्रपति के द्वारा ऐसे मंत्रियों को जो है राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो यहाँ पे वाक्य संख्या एक तो अभी सही है, लेकिन दो अभी नहीं सही है। आगे के विकल्पों पे देख लीजिए। अपने मंत्रिमंडल में मंत्री के रूप में काम करने के लिए व्यक्तियों का चयन करने में पूर्णतः स्वविवेक का प्रयोग करता है। तो अपने मंत्रिमंडल में मंत्री के रूप में कार्य करने के लिए व्यक्तियों का चयन करने में पूर्णतः स्वविवेक का प्रयोग करते हैं। अगला है, अपने मंत्रिमंडल के सहयोगियों का चयन करने में सीमित शक्तियां रखता है, क्योंकि स्वविवेक की शक्तियां भारतीय संविधान में राष्ट्रपति में निहित होती हैं, ये गलत है। यहाँ पर विकल्प संख्या सी भी सही है, क्योंकि वह मंत्रिमंडल में मंत्री के रूप में काम करने के लिए व्यक्तियों का चयन करने में पूर्णतः स्वविवेक का जो है वो प्रयोग करते हैं। तो वाक्य संख्या ए और सी दोनों सही है। अगर यहाँ पर कूट होता तो दोनों होता, लेकिन यहाँ पर हमें एक ही विकल्प का चयन करना है, तो सबसे जो सटीक है वो विकल्प संख्या सी है, क्योंकि संसद के दोनों सदनों के सदस्यों में से अपने मंत्रियों का चयन करने के लिए स्वतंत्र हैं भारत के प्रधानमंत्री। दोनों ही विकल्प सही हैं। ऐसे सवालों को सामान्यतः नहीं देना चाहिए परीक्षा में, लेकिन यह है कि अब आपके समक्ष ऐसी समस्याएं अगर उत्पन्न होती हैं तो उसमें आपको अपने विवेक के आधार पर ऐसे सवालों का उत्तर करना होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। जो व्यक्ति संसद का सदस्य नहीं है केंद्रीय मंत्री रह सकता है, छः माह तक रह सकता है और छः माह के अंतर्गत उसे कहीं ना कहीं जो है सदस्यता, चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा का लेना होता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत की संसद के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। यहाँ पर पूछा है नहीं है।
संविधान में एक संसदीय प्रणाली की सरकार का प्रावधान ये है। संसद का सर्वप्रमुख का मंत्रिमंडल का प्रधान प्रावधान करना ये भी है। मंत्रिमंडल की सदस्यता निम्न सदन तक सीमित है, यही गलत है क्योंकि ये उच्च सदन और निम्न सदन दोनों तक है। विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर होगा। अगले क्वेश्चन, मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है, ये अनुच्छेद पचहत्तर तीन में कहा गया है, अनुच्छेद पचहत्तर तीन में। जबकि चौहत्तर में तो व्यवस्था है कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी, तो इसलिए पचहत्तर तीन में यह व्यवस्था सामूहिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत का समर्थन करता है। हालांकि इसमें कूट के बारे में बात कही गई है, तो हमें अन्य विकल्पों पर भी देखना होगा। तो सामूहिक उत्तरदायित्व लोकसभा के प्रति भी होता है संवैधानिक बाध्यता के अंतर्गत। तो एक, दो और तीन तीनों ही विकल्प सही हैं, तो विकल्प संख्या यहाँ पर बी सही होगा, चौहत्तर नहीं होगा, तो यानी कि जिनमें भी चार है विकल्प संख्या वो अपने आप में गलत होंगे। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। मंत्रिपरिषद उत्तरदायी होती है राष्ट्रपति के प्रति, प्रधानमंत्री के प्रति, अध्यक्ष के प्रति, संसद के। हाँ, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर इस बात को ध्यान में रखना है, क्योंकि इसमें विकल्प लोकसभा नहीं है, लेकिन जहाँ पर सामूहिक उत्तरदायित्व की बात अनुच्छेद पचहत्तर, अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अंतर्गत कही गई है, वहाँ पर ये चीज़ बताया गया है कि ये लोकसभा के प्रति होगा। लेकिन चूंकि लोकसभा इसमें विकल्प में नहीं है, इसलिए हम यहाँ संसद के प्रति उत्तर लगाएंगे। अगर यहाँ पर संसद और लोकसभा दोनों होता तो भी हम लोकसभा को लगाते, संसद को नहीं, क्योंकि संसद में स्वयं राज्यसभा भी सम्मिलित होता है। अगला क्वेश्चन है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी है। देखिए यहाँ पर इसको क्लियर किया गया है, राज्यसभा के प्रति लोकसभा, तो यहाँ पर हम लोकसभा को लगाएंगे, इसीलिए यहाँ पर ये क्वेश्चन को भी सिलेक्ट किया गया है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद के त्यागपत्र देने के उपरांत निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थिति सही नहीं है। इसमें नहीं है पूछा, राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा, यही है गलत है, क्योंकि वहाँ पर राष्ट्रपति शासन की व्यवस्था नहीं। ये वाक्य गलत है, अर्थात यही वाक्य यहाँ नहीं और नहीं है, इसलिए ये सही हो जाएगा। राष्ट्रपति वैकल्पिक व्यवस्था बनने के लिए ये तो सही वाक्य है, इसलिए ये विकल्प सही नहीं होगा। वैकल्पिक व्यवस्था से नई शीघ्र ये भी सही है, बनने तक अपने पदभार निर्वाह करेगी, अर्थात यही वाक्य जो है गलत है, और जो गलत है वही इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि यहाँ नहीं पूछा है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संघ मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। संघ मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। संघ के मंत्री प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहेंगे। तो यहाँ प्रसाद पर्यंत जो है वो प्रधानमंत्री के बजाय राष्ट्रपति होता, अर्थात ये वाक्य गलत होगा। लेकिन पहला वाक्य है कि संघ मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी, यह सही है अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अंतर्गत, अर्थात विकल्प एक सही यहाँ पर होगा।
अगला क्वेश्चन है कि केंद्र में मंत्रिपरिषद संसद के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। केंद्र में मंत्रिपरिषद संसद के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। अगला है, संघीय मंत्री भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहेंगे। विधि निर्माण हेतु प्रस्ताव के बारे में प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को सूचित करेंगे। तो विधि निर्माण के संदर्भ में ये बात है सतहत्तर अनुच्छेद अठहत्तर के अंतर्गत व्यवस्था की गई है। इस तरीके से पचहत्तर दो के अंतर्गत मंत्री जो होते हैं वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होते हैं, भी सही है। पहला है मंत्रिपरिषद संसद के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं, ये गलत है क्योंकि ये लोकसभा के प्रति लिखा हुआ है सीधा आर्टिकल पचहत्तर तीन के अंतर्गत, तो इसलिए ये वाक्य यहाँ पर गलत होगा। विकल्प संख्या बी यहाँ पर सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किसका भारत के संविधान में तो स्पष्ट उल्लेख नहीं है पर परिपाटी के रूप में इसका पालन किया जाता है। वित्त मंत्री को निम्न सदन का होना चाहिए नहीं। प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री यदि निम्न सदन में बहुमत खो देता है तो उसे त्यागपत्र देना चाहिए, ये तो फिलहाल है। और मंत्रिपरिषद के भाग सभी प्रतिनिधित्व, ये कोई ज़रूरी नहीं है। अपनी पदावधि की समाप्ति के पूर्व भी राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों एक साथ त्याग पद त्याग करने पर संसद के निम्न सदन का अध्यक्ष राष्ट्रपति कार्य, ये नहीं है। विकल्प संख्या बी यहाँ पर सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रस्ताव भारत में मंत्रिपरिषद द्वारा अविश्वास प्रस्ताव नहीं, भर्त्सना, ये तीनों ही जो है पहले वाले जो तीनों हैं ये विपक्ष के द्वारा रखे जाते हैं। विश्वास प्रस्ताव इनके द्वारा रखा जाता है क्योंकि उन्हें विश्वास सिद्ध करना होता है, अगर वो रखेंगे तो यही रखेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। निम्न सदन के सदस्यों द्वारा जो बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पास होने पर मंत्री परिषद को त्यागपत्र देना पड़ेगा। लोकसभा के प्रति भाई ये तो अनुच्छेद पचहत्तर तीन में कहा ही गया है। अगला है कि अपना त्यागपत्र देने के बाद एक मंत्री को अपने त्यागपत्र के विषय में लोकसभा में व्यक्तिगत वक्तव्य देने के लिए किसकी अनुमति, तो बेसिकली इसमें स्पीकर का अनुमति होता है क्योंकि वही सदन में व्यवस्था बनाए रखने और मत देने का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है कि मंत्रिपरिषद के अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा में कितनी सदस्य संख्या, तो ये पचास है, इसी व्यवस्था ही की गई है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत में अविश्वास प्रस्ताव के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान में किसी अविश्वास प्रस्ताव का कोई उल्लेख नहीं है। भारत के संविधान में किसी अविश्वास प्रस्ताव के संदर्भ में कोई उल्लेख नहीं है। अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही स्थापित किए जा सकते हैं। तो अविश्वास प्रस्ताव इसलिए लोकसभा में स्थापित किए जाते हैं क्योंकि लोकसभा को जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से जो चुने गए सदस्यों के आधार पर बनाया जाता है और जब सरकार लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगी तो ये माना जाएगा कि वो जनता के प्रति उत्तरदायी है। इसलिए ये वाक्य सही है कि अविश्वास प्रस्ताव को लोकसभा में ही रखा जा सकता है। और जबकि अगला पहला वाक्य भारत के संविधान में किसी अविश्वास प्रस्ताव का उल्लेख नहीं है, तो ये वाक्य जो है अविश्वास प्रस्ताव का उल्लेख नहीं है, ये वाक्य गलत है क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव की व्यवस्था इसमें की गई है। हालांकि अनुच्छेद पचहत्तर तीन में जो है मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में प्रस्तावित होंगे, यहाँ पे व्याख्या को भी हमने ले लिया है। अनुच्छेद 118 के अनुसार कहा गया है कि संसद का प्रत्येक सदन अपनी प्रक्रिया और कार्य संचालन के लिए नियम बना सकता है और लोकसभा ने अपने नियम एक सौ अट्ठानवे मंत्रियों में के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव के बारे में प्रावधान किया है। तो कहने का तात्पर्य कि जो अविश्वास प्रस्ताव के संदर्भ में व्यवस्थाएं हैं वो संसद के द्वारा बनाई गई हैं और लोकसभा नियम एक सौ अट्ठानवे के अंतर्गत व्यवस्था की गई है। अर्थात वाक्य एक और वाक्य दो यहाँ पर दोनों सही है, विकल्प संख्या सी यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? तो लाभ के पद का निर्णय बेसिकली राष्ट्रपति के द्वारा निर्वाचन आयोग की सलाह के माध्यम से निर्णय लिया जाता है। आर्टिकल 102 में ये व्यवस्था की गई लाभ के पद का और राष्ट्रपति के द्वारा 103 के अंतर्गत ऐसा निर्णय लिया जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर वाक्य संख्या ए यानी कि विकल्प संख्या ए यहाँ पर सही उत्तर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री, देखिए यहाँ पर लिखा है स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री षणमुखम सेट्टी थे और इन्होंने स्वतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में प्रस्तुत किया था और उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में उनके स्थान पर जान मथाई को नियुक्त किया गया था। लेकिन चूंकि यहाँ पर स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री के लिए इस विकल्प में ही नहीं दिया गया है षणमुखम सेट्टी का, तो ऐसी स्थिति में जान मथाई ही इसका नज़दीकी विकल्प होगा। यद्यपि ऐसे सवाल गलत क्वेश्चन की श्रेणी में आते हैं और कई बार चैलेंज होने पर इसकी स्थिति जो है असहज बनती है, लेकिन ये क्लियर होना चाहिए कि स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री षणमुखम सेट्टी थे और बाद में जो है उनचास में उनके स्थान पर जान मथाई को बनाया गया था। स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? स्वतंत्र भारत के पश्चात, स्वतंत्र भारत के जो है पश्चात डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, जबकि अंतरिम सरकार के अंतर्गत जो है जोगेंद्र नाथ मंडल को जो है बनाया गया था। तो स्वतंत्र भारत, स्वतंत्रता के पश्चात बी आर अंबेडकर और इसके पूर्व में जो अंतरिम सरकार बनी थी उसमें जोगेंद्र नाथ मंडल थे। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से जो कौन से शब्दावली भारत के संविधान में उल्लिखित नहीं है। बजट बेसिकली नहीं, इसके स्थान पर वार्षिक वित्तीय विवरण का जो है लिखा गया है, बाकी सारी व्यवस्थाएं हैं, तो विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर होगा। भारत के किस प्रधानमंत्री की नियुक्ति बाहर हुई है, देश के बाहर। तो देश के बाहर उन्नीस सौ ईस्वी में अगर देखा जाए तो उन्नीस सौ ईस्वी में ताशकंद समझौते के दौरान लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु हुई थी। तो यही विकल्प संख्या सी सही उत्तर होगा। और ताशकंद वर्तमान समय में उज्बेकिस्तान की राजधानी है, जो कि एक गणराज्य का देश है और मध्य एशिया के जो है पांच देशों में एक महत्वपूर्ण देश के रूप में दर्जा प्राप्त करता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं है। इसकी व्याख्या भी यहाँ पर दिया गया है। एच डी देवगौड़ा कर्नाटक के थे, पी बी नरसिंहा राव आंध्र प्रदेश के थे और मोरारजी देसाई महाराष्ट्र के थे। तो जाहिर सी बात है कि इसमें चंद्रशेखर सही विकल्प होगा। अगला सवाल है कि संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का केवल एक ही बार प्रयोग हुआ। बेसिकली मूल संविधान में नहीं था, लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर के माध्यम से अनुच्छेद तीन सौ बावन की जब व्याख्या की गया कि जो है इमरजेंसी केवल मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पर होगा, तो यहाँ पर अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत इसका प्रयोग कर दिया गया है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण की नई आर्थिक नीति घोषित की गई है प्रधानमंत्री पीवी नरसिंहा राव के समय में 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को। तो पीवी नरसिंहा राव विकल्प संख्या सी इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है कि मंत्री नीति बनाते हैं और लोक सेवक उसका क्रियान्वयन करते हैं। संसदीय शासन प्रणाली में मंत्रियों का उत्तरदायित्व का सिद्धांत होता है। तो डेफिनेटली जाहिर सी बात है उत्तरदायित्व का सिद्धांत मंत्रियों का लागू किया गया ही है और इसलिए वाक्य संख्या दो सही है। और वो इसी उत्तरदायित्व को सुनिश्चित करने के लिए नीति बनाते हैं, उनका क्रियान्वयन लोक सेवक के द्वारा जो है इसमें किया जाता है। तो दोनों ही वाक्य इसमें जो है सही होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री में नहीं है, नहीं राष्ट्रपति में है लिखित रूप में, और वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो वो प्रधानमंत्री में होता है, लेकिन वहाँ पर वास्तविक शब्द का प्रयोग नहीं किया गया। प्रधानमंत्री सिविल सेवा बोर्ड के पदेन अध्यक्ष होता है। प्रधानमंत्री सिविल सेवा बोर्ड के पदेन अध्यक्ष नहीं होते हैं, जब बल्कि मंत्रिमंडल सचिव यानी कि कैबिनेट सेक्रेटरी इसके जो है अध्यक्ष होते हैं। तो या वाक्य संख्या एक और दो दोनों गलत, विकल्प संख्या डी। वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा इस तरीके के ट्रेंड को अपनाया जा रहा है और ऐसे सवाल पूछे जा रहे हैं, तो ध्यान देने की आवश्यकता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत के संविधान में उपबंध है कि समस्त कैबिनेट मंत्री अनिवार्य रूप से लोकसभा के अधीन होंगे। गलत है, क्योंकि दोनों के हो सकते हैं। कैबिनेट सचिवालय संसदीय कार्य मंत्रालय के निदेशाधीन कार्य करता, ये भी गलत है, क्योंकि ये प्रधानमंत्री के नियंत्रण में काम करता है और उसका प्रशासनिक अधिकारी मंत्रिमंडल सचिव यानी कि कैबिनेट सचिव होता है कि जो कि सिविल सेवा बोर्ड का सदस्य भी होता है। तो वाक्य संख्या डी यहाँ पर सही उत्तर होगा, जो कि दोनों को गलत बता रहा है।
निम्न अगला सवाल पढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा व्यवस्था है जो कि बताता है कि मंत्रिमंडल की कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री सम्मिलित जो है पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं, तो इक्यानवे संविधान संशोधन नियम दो हज़ार तीन में ये व्यवस्था की गई है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक आधिकारिक दस्तावेज भारत से संबंधित नहीं। श्वेत पत्र होता है, क्योंकि किसी भी जो मंत्रालय या विभाग के द्वारा जो आधिकारिक पत्र जारी होता है उसे ही श्वेत पत्र यानी कि व्हाइट पेपर कहा जाता है। तो ये उत्तर इसका जो है विकल्प बी सही होगा। अगले क्वेश्चन में हम लोग बढ़ते हैं कि भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में किसके अनुसार राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग इस प्रकार किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति पर कोई प्रभाव न पड़े। तो अनुच्छेद इसमें दो सौ सत्तावन है। और यहीं पर एक और क्वेश्चन बनता है कि कार्यपालिका शक्ति का राज्य की कार्यपालिका शक्ति का किस प्रकार से प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की संसद के जो है कार्यों में कोई बाधा ना हो। तो अनुच्छेद तो इसमें दो सौ छप्पन होता है। तो चूंकि यहाँ पर कार्यपालिका का बात किया गया है तो ऐसी स्थिति में अनुच्छेद दो सौ सत्तावन यानी विकल्प संख्या ए इसमें सही उत्तर होगा। संघीय मंत्रिमंडल, अगला क्वेश्चन है कि संघीय मंत्रिमंडल की पुनर्गठन किसकी रिपोर्ट पर आधारित था? तो ये गोपाला स्वामी आयंगर है, विकल्प संख्या ए इसका सही उत्तर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा से मंत्रिमंडल सचिवालय का के कार्य हैं? तो इसको मंत्रिमंडल की बैठकों की कार्यसूची, भाई बैठक तो बनाएगा ही व्यवस्था, उसमें किन विषयों पर होना है, मंत्रिमंडल सचिवों को सचिवालय सहायता, ये संसाधन नहीं उपलब्ध करता। विकल्प संख्या एक और दो यानी कि विकल्प संख्या सी सही होगा। जाहिर सी बात यही होगा। यहाँ पर नीचे एक सूची भी उपलब्ध करवा दी गई है जिससे जानकारी हो जाए कि मंत्रिमंडल की बैठकें आयोजित करना, बैठकों में कार्यसूची होता है उसकी व्यवस्था करना, दस्तावेज जो वहाँ पर बैठकों में निर्णय लिए जाएंगे उसका वितरण करवाएंगे, उसके रिकॉर्ड को रख रखाव कराएंगे, उसके मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए निर्णयों की क्रियान्वयन की निगरानी करवाना। तो इस तरीके से आज के इस लेक्चर में हम लोगों ने मंत्रिमंडल और प्रधानमंत्री के संदर्भ में जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन विभिन्न प्रकार के जो परीक्षाओं में पूछे गए थे उस पर हम लोगों ने चर्चा किया, जाकि आप लोगों को एक अवधारणा के साथ साथ तथ्यात्मक विषयों के बारे में भी जो है स्पष्ट जानकारी हो सके। तो आज का ये जो लेक्चर था वो बेसिकली तथ्यात्मक क्वेश्चन पर, ऑडियो लेक्चर पर जो आधारित था। तो उम्मीद करता हूँ कि इस टॉपिक से संबंधित विभिन्न प्रकार के सवालों पर आप लोगों के विभिन्न प्रकार के जो भी दुविधा की स्थिति रही होगी वो सॉल्व हो गई होगी। तो पुनः अगले लेक्चर में हम इसी तरीके से अगले टॉपिक को लेकर के मिलेंगे। तो आप लोग अपने पढ़ाई को एक नई दिशा में बेहतर ढंग से जारी रखिए और इसी तरीके से अन्य सभी टॉपिक्स के वीडियो को प्राप्त करने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को ऑल टैप ऑल वीडियोस के लिए आइकॉन को जो है टैप भी कर दीजिए, ताकि उसी टाइम पे आप लोगों को ये वीडियो जो है प्राप्त होता रहे। तो नमस्कार।